अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir और आप देख रहे हैं all about baking by NadiyaTanvir। तो जनाब आज मैं आपको ये वीडियो ख़ास तौर पे beginners के लिए है, ठीक है, जिनको अगर teacher's Day आ रहा है खैर से, जैसे कि पाँच अक्टूबर को पाकिस्तान में teacher's Day होगा, तो जनाब उसके लिए टॉपर्स बनाने पड़ते हैं ना। ये आ, हमने पेंसिल्स बना ली, बुक्स बना ली, वो कैसे बनाते हैं fondant के साथ, वो मैं आज आपको सिखाने वाली हूँ। तो जनाब नज़रें मेरे हाथों पे रखिएगा, मुझे सुनते जाइएगा, बहुत आसान तरीके से मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि आपने किस तरह से बनानी है। अच्छा, जो मेरे यूट्यूब फैमिली मेम्बर पुराने हैं उनको तो ये पता ही होगा मैंने कैसे बनाया है, बट जो थोड़े से नए हैं, जो अभी जिन्होंने ज्वाइन किया है, उनको मैं बता दूं कि आपने ये किस चीज़ से बनाने है। ये आपने गम पेस्ट से बनाने हैं। गम पेस्ट मैंने आपको बनाना सिखाई हुई है। अगर आपके पास गम पेस्ट नहीं है, मैं कोशिश करूँगी लिंक डाल दूँ, आप उस रेसिपी से बना लीजिएगा, घर में बन जाती है चार चीज़ों के साथ, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आपके पास नहीं है, आप बना भी नहीं सकते, आप fondant यूज़ कर लो। fondant के लिए आपको उसके अंदर टाइलोस पाउडर डालना है, ठीक है। चलो यार हम शुरू से शुरू करते हैं। जैसे आप बिल्कुल beginner हो, आपको fondant का कुछ भी नहीं पता कि fondant क्या होती है, तो मैं आपको बताती हूँ। fondant होती है जनाब, चीनी से बनती है, और ये केक के ऊपर हम जो भी डेकोरेशन करते हैं हम fondant से करते हैं, क्योंकि खा ये जो है केक खाने वाला है, तो उसके ऊपर जो चीज़ लगेगी डेकोरेशन की, ज़्यादा प्रेफरेबली खाने वाली लगेगी, चीनी की लगती है। तो अब देखें, हमने चीनी की जो होती है fondant बनाते हैं, लेकिन हम ज़्यादातर रेडीमेड बाय कर लेते हैं, लेकिन जो गम पेस्ट होती है वो हम घर में बनाते हैं। अच्छा, ये दोनों को हम क्यों बनाते हैं, वो इस वजह से कि fondant से हम पूरे केक को कवर कर सकते हैं, गम पेस्ट से हम topper बनाते हैं। अब मैंने जो ये fondant लिया है ना, इसके अंदर मैंने थोड़ी सी गम पेस्ट मिक्स कर दी, हाफ एंड हाफ। उससे क्या हुआ, ये बड़ी स्टेबल हो गई। सबसे पहले मैंने वाइट fondant ली और मैं इसको डाई करना भी आपको बताऊँगी, ठीक है। ये वाइट fondant मैंने लिया, ये कटर से मैंने हार्ट शेप में काटा, और ये जो पीछे स्क्वायर से पीस आपको रेक्टेंगुलर से नज़र आ रहे हैं, इनसे हम किताबें बनाएंगे। आपने छोटे छोटे से रेक्टेंगुलर पीसेस काट लेने हैं। अब ये जो पेंसिल्स मैं बना रही हूँ, पेंसिल मैंने जो है वाइट fondant के अंदर थोड़ा सा मैंने ब्राउन कलर ऐड किया, तो ये स्किन सा कलर बन गया। अब इसको ना मैं पेंसिल की शेप दे रही हूँ, ठीक है। दो तरीक़ों से आप पेंसिल बना सकते हो बहुत आसानी से, लेकिन जो ये वाला तरीका है थोड़ा सा आसान है, ठीक है। इस तरह आपने एक लंबी सी ऐसे डोरी सी बना के, मैंने पाँच बनानी थी, तो जनाब ये मैं इस तरह से पाँच बना रही हूँ, ठीक। और जनाब शुक्र है कि इस दफ़ा teacher's Day आ रहा है सैटरडे को, वरना बच्चे बच्चे मेरे पीछे पड़ जाते हैं, मामा टीचर्स के लिए ये बनाए ये बनाए। बनाने में तो कोई मसला नहीं है, ज़ाहिर है टीचर्स का दिन होता है और वो डिज़र्व करती हैं कि हम उनको इतनी रिस्पेक्ट दें, जिसकी वजह से हम मतलब अब ज़िंदगी में बच्चे आगे जाते हैं हमारे। लेकिन मेरा उस दिन बहुत ज़्यादा काम था और मैंने जाना भी था और शादी भी थी एक, तो फिर आपको पता है मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाना था। अब सैटरडे को आप देखो, हो सकता है बच्चे मंडे को लेके जाएं। अब ये देखें जनाब, मैंने पेंसिल की शेप दे दिया, आपने इस तरह से काट के आगे से थोड़ा सा लंबा कर देना है, इसको नुकीला सा बना देना है।
अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, अब ये देखिए ये है ना, इसके ऊपर मैं कलरफुल सी फॉन्डेंट कवर कर दूँगी। अगर आप इस हैसल से बचना चाह रहे हो, आप सिर्फ ग्रीन कलर की फॉन्डेंट लेके उसे पेंसिल की शेप में डाल ले आओ और ऊपर वाला जो ये तकोना सा हिस्सा होता है ना, ये आप ब्राउन वाली, ये लाइट स्किन वाली फॉन्डेंट से रख लो, लेकिन वो ना ऊपरा ऊपरा सा ही लगता है, मतलब कोई इतना ख़ास मज़े का नहीं लगता, तो ये ज़रा ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। उम्मीद है आपको क्लियर हो गया। अच्छा जनाब, अब ये मैं बना रही हूँ grey grey colour. Grey colour fondant में कैसे बनाते हैं, क्रीम में भी ऐसे बनाते हैं और fondant में भी ऐसे बनाते हैं, गम पेस्ट में भी ऐसे बनाते हैं। आपने सिर्फ ब्लैक कलर लिया, मैं विबग्योर के ही कलर यूज़ करती हूँ ज़्यादातर, तो मैंने विबग्योर का ब्लैक कलर लिया, उसको इस तरह से fondant में मिक्स मिक्स किया। अगर आपके पास खाली fondant है तो आपने उसे सी एम सी या टाइलोस डाल के थोड़ा सा गूंद लेना है, आपस में मिक्स कर लेना है। उसके बगैर अगर आप बनाओगे वो सही नहीं बनेगा, ठीक है। अच्छा, दो तरीके होते हैं बो टाई बनाने के। एक तो ये है कि आप एक पट्टी काट के इस तरह से इसको बना के शेप दे लें, ऊपर पट्टी लगा दें। मैंने वैसे दो तीन तरीक़ों से बनाना सिखाई है। एक तो ये तरीका हो गया, एक दूसरा भी मैं आपको सिखा देती हूँ। आपको जो ईजी लगे ना आपने वो करना है, ठीक है। इसको ना सेंटर से आपने उठा लेना ताकि ये उठा उठा सा बने, ठीक है ना। इस तरह से पेन ना आपने अंदर रख देना है, इससे क्या होगा कि ये अच्छा सा बन जाएगा। अब मैं दूसरा तरीका आपको बताती हूँ, दूसरा तरीका कौन सा है भला। तो जनाब दूसरा तरीका ये है कि आपने एक fondant को बेल के उसके ऊपर आपने एक राउंड कटर से इसे कट कर लेना है और सेंटर में से एक लाइन लगा के ना इस तरह से आपने एक इधर से काटना है, एक इधर से काटना है, ठीक है। ये आपका बहुत आसान तरीका है। अच्छा, मेरे हाथों पे बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लावर लग गया है, उसके लिए माजरत, ज़ाहिर है बार बार मुझे धोने पड़ते हैं, कलर लग जाता है। अच्छा जी, ये चीज़ आप देखो कि आपने fondant के ऊपर जब भी कुछ करना है ना, आपने fondant के ऊपर मैदे से कुछ नहीं करना, आपने इसको जैसे खुश्का जो भी खुश्क चीज़ लगानी है आपने कॉर्नफ्लावर लगाना है उसके ऊपर, ठीक है। ये चीज़ आपने जहन में रखनी है कि हमने कॉर्नफ्लावर लगाना है उसके ऊपर, हमने मैदा या कोई और चीज़ नहीं लगानी, सिर्फ कॉर्नफ्लावर से हमने इसको हल्का सा ड्राई करना होता है, ठीक है। अब ये देखिए मैंने इस तरह से इसको कर लिया, कितनी खूबसूरत लग रही है, ये बहुत अच्छी बनती है। ये वाला तरीका बहुत आसान है। आपने इस तरह से एक fondant की पट्टी लेके उसके एजेस को थोड़ा सा मोड़ लेना है साइड से और इस तरह से इनको ऊपर नीचे रख के तो आपने जनाब इस तरह से इस तरह से आपने इसको जोड़ के ऐसे ऊपर की तरफ ले जाना है और that's it, आपका जो है ये क्लियर हो जाएगा और इतना प्यारी ये आपकी बोटाई रेडी हो जाएगी। अच्छा, जब भी आपको टॉपर्स का ऑर्डर आए कोशिश करें आपके आपने एक दिन पहले बना के रखने हैं ताकि वो अच्छे से ड्राई हो जाएं और स्टेबल हो जाए। लो जी जनाब, ये हमारी बोटाई हो गई है रेडी। अब ये सॉफ्ट है। अच्छा, इसके अंदर ना आपने एक काम करना है, कोई पेन या कोई ऐसी मोटी सी चीज़ ना आपने इसके अंदर साइडों से डाल देनी है ताकि ये खड़ा खड़ा रहे, वरना ये नीचे की तरफ बैठ जाएगा। अच्छा, अगर पेन वगैरह नहीं रखना चाहते आप कागज़ को मोड़ के ना या किसी भी पेपर को ऐसे इसी शेप में ला के थोड़ा सा मोटा मोटा सा, तो वो भी आप इसके सेंटर में इंसर्ट कर दोगे, उससे भी ये बिल्कुल ठीक रहेगा। ठीक हो गया। ये देखें, अब ये भी मैंने आपको सिखा दिया। अब जनाब हमारी रह जाती हैं बाकी बुक्स और ये पेन्स को कवर करना।
आप वो भी देख लेना। अच्छा जनाब, teacher's Day आता था ना जब हम छोटे थे तो हमने अपनी टीचर के लिए कभी कुछ लेके जाना, कार्ड्स लेके जाने, इतना हमने खुश होना कि बस टीचर हमारी खुश हो जाए। वाकई वक्त के साथ साथ पता नहीं चीज़ें बदल जाती हैं। जब हम छोटे होते हैं हमें टीचर का कितना ख्याल होता है कि आज अपने टीचर को ये करना है वो करना है, लेकिन जब थोड़े से बड़े होते हैं ना तो हमें ये चीज़ें थोड़ी सी फजूल लगती हैं कि यार अच्छा चलो बस क्या कहना कोई ज़रूरत। लेकिन मैं एक बात बताऊँ, ज़िंदगी में हमेशा आपको ज़रूरत रहती है इजहार की ना, आपको आगे बढ़ने के लिए, चाहे आप किसी भी रिश्ते में हो, लेकिन अगर आप उसे अप्रिशिएट करते हो तो आपको ज़रूरत रहती है कि वो आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी ये चीज़ लाती है। अच्छा जी, अब ये देखिए हमारी ये जो है फॉन्डेंट के अंदर मैं कलर मिक्सिंग कर रही हूँ। जनाब सारे न्यू beginners देख लें आप लोग कि मैंने विबग्योर के कलर यूज़ किए हैं। विबग्योर के कलर कराची से भी मिल जाते हैं, हर जगह से मिल जाते हैं। मैंने सबसे पहले विबग्योर का येलो कलर डाल के फॉन्डेंट में येलो कलर बनाया, फिर फॉन्डेंट के अंदर मैंने पिंक डाल के पिंक बनाया, अब मैं ग्रीन डाल के ग्रीन बना रही हूँ। ठीक है, अक्सर लोग कहते हैं फॉन्डेंट में कलर कौन से, विबग्योर के कलर चल जाते हैं <clears throat> सॉरी क्रीम में भी और फॉन्डेंट दोनों में चल जाते हैं, आप बेफिक्र होकर ना इसको डाल सकते हैं। ठीक है, अच्छा जी, अब आप ये देखो रेड कलर जो है ना, ये मैंने ये जो है फॉन्डेंट गम पेस्ट में भी अच्छा सा आ गया, क्योंकि गम पेस्ट में ना बहुत अच्छा रेड कलर आता है, लेकिन जो बाज़ार की रेडीमेड फॉन्डेंट होती है ना उसमें इतना अच्छा रेड कलर नहीं आता, उसको आप जितना मर्ज़ी डालोगे ना वो इतना डार्क नहीं बनता। अब ये देखिए जनाब, जो मैंने स्क्वायर से ऐसे पीसेस काटे थे ना, उसको मैंने इस तरह से पट्टी काट के रखा और नीचे थोड़ी सी मैंने टाइलोस ग्लू लगा दी। टाइलोस ग्लू क्या होती है, टाइलोस पाउडर लेके उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स करके आप उससे अपने टॉपर्स को ज्वाइन करते हो। ठीक है, अब ये देखिए जनाब, बातों ही बातों में हमारी किताब हो गई है रेडी। और ये देखें आपने इसके साइडें जो है ना ठीक कर लेनी है। बाकी जनाब इसी तरह से मैंने सारी किताबें बनानी है। अब मैं आपको ज़रा पेंसिल का भी एक तरीका बता दूं। इस तरह से हमने पेंसिल की शेप स्किन कलर की दी हुई है ना, इससे ज़रा ना नीट पेंसिल वाली लुक आती है, वरना वो ऊपर रखा रखा सा ना अलग लगता है। बल्कि मैं आपको रख के भी दिखा दूँगी ताकि आप लोगों को आइडिया हो जाए। ठीक है, अच्छा जनाब, कल वाला जो स्क्वायर केक था बनाया तो मैंने बहुत मेहनत से था, लेकिन ऑब्वियसली मैंने उसका अपने पेज पे तस्वीर नहीं लगाई, मुझे तो बड़ा ही हो रहा था, उसका डिज़ाइन बहुत अलग था तो मुझे समझ ही नहीं आया कि मैं लगाऊं कि ना लगाऊं। फिर बहरहाल अभी तक तो मैंने नहीं लगाया, हाँ अगर मूड हुआ बाद में तो शायद लगा लूँ। <laughs> ठीक है जनाब, चले जी, ये देखो हमारी पेंसिल हो गया प्यारी सी रेडी। और क्या कहते हैं, आपने ना इसको जब बना के रखना है थोड़ी देर बाद आप देखोगे खुद ही बड़ी अच्छी सी ड्राई हार्ड हो जाएगी। अच्छा जनाब, ये beginners आप लोग ये वाले प्लंजर ज़रूर ले लें, ये बेस्ट हैं, बहुत बेस्ट हैं। इससे आप आराम से अल्फ़ाबेट्स निकाल सकते हो। ये इतने इजी टू हैंडल है ना कि हर बंदा इसको हैंडल कर सकता है। बाकी अल्फ़ाबेट्स थोड़े से ट्रिकी होते हैं निकालना, लेकिन ये है कि आप जो इस तरह से आप लगा सकते हो, ठीक है। अच्छा जनाब, आप देखें इसके साथ मैं ये अल्फ़ाबेट्स भी निकाल रही हूँ, साथ में मैं इसके जो है नंबर्स भी निकालूंगी और मैं आपको दिखा दूँगी कि आप क्या क्या कर सकते हो। देखिए आप teacher's Day का अगर कोई कप केक बना रहे हो तो आप ए बी सी लिख लो उसके ऊपर और छोटा सा पेपर बना के लगा लो fondant का, या लव you teacher या you are best teacher, इस तरह से लिखो प्यारा सा, बहुत अच्छा लगता है। अच्छा जी, अब ये देखिए मैं बाकी सारे अल्फ़ाबेट्स इसी तरह निकाल रही हूँ और उसके बाद जनाब देखिए आपको सिखाने के लिए सारा प्रोसेस चल रहा है कि आप लोगों को क्लियर हो जाए और अगर कोई ऑर्डर आए तो आप आराम से ईजी होकर ले सकें। चलिए जनाब, अब ये देखिए हमारा ये हो गया काम कंप्लीट। अब हम मैंने इसके बनाने छोटे छोटे से हार्ट्स। अच्छा हार्ट्स जो है ना आप दो तरीके से बना सकते हो, जैसे आपका दिल करे। वैसे मैं तो कटर से बना लेती हूँ, बड़े आसानी से बन जाते हैं। आप इस तरह से भी बना सकते हो हैंडमेड, यानी कि अपने हाथ से भी आप इसको शेप दे सकते हो इस तरह से। लेकिन ये थोड़ा सा लंबा काम है। वैसे कटर्स बड़े सही रहते हैं, आप बेफिक्र होकर कटर से यूँ काटें और जनाब आपका ज़बरदस्त हार्ट, थ्री डी हार्ट तैयार हो जाता है। ये देखें ये भी हो गया ना हमारा। लेकिन मैं आपको ना वो जो हम प्लंजर से यूज़ करते हैं ना, मैं वो भी आपको निकाल के दिखा देती हूँ। अच्छा इसमें ना एक स्काई ब्लू कलर की कमी है, स्काई ब्लू होना चाहिए था। हाँ स्काई ब्लू नहीं मैंने बनाया कुछ भी। चलो यार इंशाल्लाह नेक्स्ट वो भी आपको सिखा दूँगी। beginners आपको क्लियर हुआ fondant और गम पेस्ट का कॉन्सेप्ट, साथ में कलर कैसे मिक्सिंग करते हैं fondant में, ये भी आपको पता चला। और दूसरी बात जो कि है ये हार्ट्स वगैरह की, ये तो आप देखें कोशिश करें हार्ट्स वाले, स्टार वाले ये प्लंजर ज़रूर आप बाय कर लो, उससे क्या होता है कि आपका ना ये काम आते रहते हैं। अच्छा अब ये देखें मैं ना एडिबल मार्कर लेके ना, एडिबल मार्कर से ये जो मैंने पेंसिल्स बनाई थी ना, उनकी टिप के ऊपर मैं कलर कर रही हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने कहा fondant क्या लगाऊँ, वो फैल जाती है जल्दी से। तो ये देखो मैंने कहा इसके ऊपर मैं इस तरह से काम कर लेती हूँ। रेड वाले पे भी मैंने इसी तरह किया करूँगी और अब ये ग्रीन वाले पे भी मैं इसी तरह से कर रही हूँ, ठीक है। अगर let's suppose आपके पास एडिबल मार्कर नहीं है तो आप कोशिश करो कि आप नॉन एडिबल से कर लो, लेकिन प्रेफरेबली हमेशा एडिबल मार्कर से करते हैं, ठीक है। अब ये देखें ये जो रेड वाली साइड है इसको भी मैंने इसी तरह से कर दिया है ताकि भाई ये भी एक बिल्कुल ओरिजिनल सी इसकी लुक आ जाए, ठीक है। एडिबल मार्कर आपको हर जगह से मिल जाता है, किसी भी बेकिंग शॉप से मिल जाते हैं, ब्लैक में भी और वाइट में भी और इस तरह से रेड में भी। और ये देखिए जी हमने इसको ओवरनाइट ड्राई करने के लिए रख देना है और उसके बाद ये देखो हमारी कितनी प्यारी सी पेंसिल्स हो गई हैं रेडी, ठीक है। समझ आ गई, क्लियर हो गया। कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ लीजिएगा। अच्छा एक पोस्ट में ना कोशिश किया करें रेलिवेंट क्वेश्चन ही पूछा करें, एक साथ बहुत सारे क्वेश्चन आप पूछते हो ना तो मुझे मुश्किल हो जाता है रिटर्न में उसका रिप्लाई करना। वर्बली अगर हो ना वॉइस नोट वगैरह उसमें तो बंदा भेज देता है, लेकिन रिटर्न में थोड़ा मसला हो जाता है। आप ये देखें जनाब, ये आप देखो कि जो भी टॉपर्स के ऊपर हमारे जो कॉर्नफ्लावर वगैरह लग जाता है ना, उसको हटाने का ये तरीका है कि आपने गीला वाला ब्रश नहीं लगाना, आपने ऑयल वाला जो वेजिटेबल होता है ना, वेजिटेबल ऑयल हम खाना पकाने के लिए यूज़ करते हैं, आपने वो यूज़ करना है, ठीक है, ताकि जनाब आपका इस तरह से पूरा ये क्लियर हो जाए और साफ़ सुथरा हो जाए, ताकि जितना भी कॉर्नफ्लावर इसके ऊपर लगा है वो हट जाए। ठीक है, आप ऑयल के साथ कर सकते हो, आपने पानी वाला ब्रश यूज़ नहीं करना वरना ये चिप चिप सा होने लग जाएगा। तो जनाब हमारे ये टॉपर्स हो गए हैं रेडी teacher's Day के। अब आप मुझे बताइए कि आपको कैसे लगे हैं और आपको कोई हेल्प मिली इस चीज़ से। तो आपने भी अच्छे अच्छे से अपने केक बनाने हैं, cupcakes बनाने हैं अपने teacher's Day के लिए। अब मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लिया करें। अल्लाह हाफिज़।